हैलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं AmitSaini. स्वागत है आपका Sadda food Adda में, जहां मैं आपके लिए टेस्टी रेसिपीज़ लेकर आता रहता हूं। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं कच्चे केले के पकौड़े। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए मैंने चार कच्चे केले ले लिए हैं। केले को हम छीलने से पहले इसको धो करके अच्छे से एक बार साफ़ कर लेंगे। उसके बाद जो है केले को हम दोनों साइड से कट कर देंगे। कट करने के बाद हम एक छीलर लेंगे और छीलर से हम केले को छील करके साफ़ कर देंगे। और केले को छीलने के बाद हम इसको पानी में डालेंगे। पानी में हम इसलिए डालेंगे क्योंकि पानी में डालने से क्या होगा कि जो केला हमारा होगा छीलने के बाद वो ब्लैक नहीं पड़ेगा। अब हम केले को पानी से निकालेंगे और इसको हम कट करना शुरू करेंगे पकौड़े बनाने के लिए। देखिए जैसे मैंने बीच से इसको कट किया है, ऐसे ही आप इसको कट कर लें। क्योंकि मैंने इसको बीच से इसलिए कट किया है क्योंकि अगर हम इसको छोटे छोटे जो है गोल शेप में अगर इसके काटेंगे तो पकौड़े हमारे जो होगा बहुत ही छोटे बनेंगे। और मैंने इसको थोड़ा सा तिरछा कट किया है जिससे कि पकौड़ों की शेप हमारी थोड़ी लंबी हो जाएगी और पकौड़े भी हमारे थोड़े बड़े बड़े से बनेंगे। नहीं तो गोल कट करने पर क्या होगा कि पकौड़े हमारे काफ़ी छोटे बनेंगे। लीजिए मैंने बाकी के केले को भी कट कर दिया है। अब केले को कट करने के बाद एक बर्तन में हम पानी लेंगे और पानी लेकर के जो हमने कट किए हुए केले हैं सारे के सारे हम पानी में डाल देंगे। ये केले भी हम इसीलिए डाल रहे हैं क्योंकि जिससे क्या होगा कि केले हमारे ब्लैक ना पड़ें, इसलिए हम इनको पानी में डाल करके छोड़ देंगे। आइए जब तक केले हमारे पानी में पड़े हुए हैं, पानी में डूबे हुए हैं, तब तक हम पकौड़ों के लिए बैटर तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने जो है एक बर्तन लिया है। इस बर्तन में मैं डाल रहा हूँ एक कटोरी बेसन। बेसन डालने के बाद सबसे पहले इसमें हम डालेंगे नमक। नमक हम डालेंगे स्वाद के अनुसार। नमक के बाद इसमें हम मसाले डालना शुरू करते हैं। ये मैंने लिया है हल्दी पाउडर, वन फोर टी स्पून डाल रहा हूँ इसमें हल्दी पाउडर। ये मैंने लिया है लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून इसमें डाल रहा हूँ लाल मिर्च पाउडर। ये मैंने लिया है अमचूर पाउडर, वन टीस्पून इसमें डाल रहा हूँ अमचूर पाउडर। ये मैंने लिया है धनिया पाउडर, टू टीस्पून इसमें डाल रहा हूँ धनिया पाउडर। ये मैंने लिया है Garam masala, वन टीस्पून इसमें डाल रहा हूँ Garam masala. और ये मैंने लिया है दो से तीन बारीक बारीक कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। ये सारे मसाले डालने के बाद इसको एक बार हम चम्मच से अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद आइए इसका हम बैटर बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए हमने पानी लिया है, इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डालने के बाद इसको हम चम्मच से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे जिससे कि हमारे इसमें लम्स ना पड़े और हमें जो है एक स्मूथ सा बैटर तैयार करना है, बिल्कुल लम्स फ्री। इसलिए आप बेसन में पानी को थोड़ा थोड़ा ऐड करें, एकदम से सारा ऐड ना करें, क्योंकि अगर एकदम से पानी आप डाल देंगे तो बेसन में क्या होगा कि लम्स रह जाएंगे। ये देखिए बैटर हमारा बन करके तैयार हो गया है। अब इसके लिए बस एक छोटी सी ट्रिक और है जिससे कि पकौड़े हमारे बहुत ही फ्लफी बनेंगे। इसके लिए हमें क्या करना है कि बेसन के घोल को कम से कम हमें पाँच से छः मिनट के लिए सेम डायरेक्शन में इसको फेंटते रहना है। इससे ही हमारे जो होगा पकौड़े बहुत ही फ्लफी बनेंगे। लीजिए बैटर हमारा बन करके तैयार हो गया है। आइए अब इसको हम एक प्लेट से ढक करके दस मिनट के लिए रेस्ट पे रख देते हैं। तब तक आगे का प्रोसेस करते हैं। अब जो हमने ये केले कट करके पानी में डाल करके रखे हुए थे, इनको हम एक स्ट्रेनर की हेल्प से इनका सारा पानी निकाल लेंगे और निकाल करके इनको साइड में कर लेंगे। अब उसके बाद एक हम प्लेट या थाली लेंगे। जो ये केले हमने स्ट्रेनर में निकाले हैं इनको एक थाली में निकाल लेंगे। अब जो है इनमें हम थोड़ा सा मसाला ऐड करेंगे, आधा चम्मच Garam masala और थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे हम इसमें। याद रहे नमक हमने घोल में भी डाला है।
और थोड़ा सा करेंगे हम इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड। अब इनको ऐड करने के बाद इसको अच्छे से हाथ से हम जो है मिक्स कर देंगे। इससे क्या होगा कि जो हमने ये मसाले डाले हैं, ये अच्छे से केलों के साथ जो है आपस में चिपक जाएंगे। जब हम पकौड़े बनाएंगे तो उस समय क्या होगा कि पकौड़े हमारे जो है अंदर से हमें बिल्कुल भी फीके नहीं लगेंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। लीजिए, मसाले को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो चलिए देर ना करते हुए फटाफट पकौड़े बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पकौड़े बनाने के लिए तेल गरम कर लेंगे। तेल को हमें मीडियम फ्लेम पे गरम करना है। अब बस हमें पकौड़े तलने से पहले सबसे पहले एक बार बैटर को अच्छे से फेंट लेना है और उसके बाद जो हमने केले काट करके रखे हुए थे इनको हम बैटर में डाल देंगे। और बैटर में डालने के बाद इनको हम अच्छे से हाथ से डिप कर देंगे, जिससे बेसन का घोल हमारा केलों के ऊपर अच्छे से चिपक जाएगा। और उसके बाद ऐसे ही हम इनको एक एक करके पकौड़ों को तेल में डाल देंगे। जैसे मैं डाल रहा हूँ ऐसे ही आप भी एक एक करके सारे पकौड़े तेल में डाल दें। और जितने आपकी कढ़ाई में आ सकते हो एक बार में उतने ही डालें, क्योंकि अगर आप ज़्यादा डालेंगे तो पकौड़े आपस में चिपक जाएंगे और फ्लफी नहीं बनेंगे। और पकौड़ों को डालने के बाद फिर आपको कम से कम इसको एक मिनट के लिए पकौड़ों को ऐसे ही पड़े रहने देना है। और एक मिनट के बाद फिर एक हम जर्नी ले लेंगे, जिससे इनको हमें चलाना है और चलाते हुए इनको हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक सेक लेंगे। और याद रहे आपको इनको बीच बीच में चलाते रहना है, जिससे कि जो है पकौड़े हमारे दोनों साइड से अच्छे से सिक जाएं। नहीं तो क्या होगा कि पकौड़े हमारे एक साइड से कच्चे रह जाएंगे और एक साइड से सिक जाएंगे। लीजिए, पकौड़े हमारे बन करके बिल्कुल तैयार हैं। देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ गया और अच्छे से गोल्डन ब्राउन भी हो गए हैं। आइए अब इनको हम निकाल लेते हैं। पकौड़े निकालने के लिए हम एक बड़ी सी झरनी ले लेंगे और अच्छे से तेल को निचोड़ करके किसी प्लेट या थाली में हम पकौड़े निकाल करके साइड में रख लेंगे। और ऐसे ही जो हमारे बाकी के बचे हुए पकौड़े हैं उनको भी हम सेम प्रोसेस करते हुए एक एक करके सारे पकौड़े कढ़ाई में डाल देंगे और उनको भी हम एक मिनट के लिए ऐसे ही पकने के लिए छोड़ देंगे। और उसके बाद एक झन्नी लेकर के हम इनको अच्छे से चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक डीप फ्राई कर लेंगे, अच्छे से सेक लेंगे जब तक कि एक बढ़िया सा कलर नहीं आ जाता। देखिए पकौड़े हमारे बन करके बिल्कुल तैयार हैं, अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, कितना बढ़िया कलर आया है। आइए अब इनको भी हम निकाल लेते हैं। लीजिए, केले के पकौड़े हमारे बन करके बिल्कुल तैयार हैं। आप इनको गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व करें, चाय का स्वाद भी आपका दोगुना हो जाएगा। आप इनको अपनी मनपसंद चटनी के साथ सर्व करें, जो भी आपको पसंद हो, या तो हरी चटनी के साथ या सॉस के साथ, जो भी आपको पसंद हो उसके साथ सर्व करें। कच्चे केले के पकौड़ों की रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो आइए मिलते हैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक और बढ़िया रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.